जय हिंद साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने परिवार G.S.CENTER में। रोजाना की तरह जो है आज हम लोग 21 प्रश्न का महत्वपूर्ण प्रश्न का ये एक सेट लेकर आए हैं, जो आपके एग्जाम बिहार दरोगा एसआई मेंस, बिहार ईएसआई पीटी एवं बिहार पुलिस, रेलवे एनटीपीसी एवं ग्रुप डी, बिहार पुलिस सभी एग्जामों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। खास करके ये जो है बिहार दरोगा मेंस के लिए ये सेट तैयार किया गया है, लेकिन अन्य एग्जाम में भी ये प्रश्न पूछा जा सकता है, इसलिए आप लोग इस वीडियो को जो है अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। दोस्तों यदि आपको पीडीएफ चाहिए तो आप मेरा Telegram link ज्वाइन कर सकते हैं। ग्रुप में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है। और अपना जो है बिहार एसआई मेंस का जो है कुल हंड्रेड प्रश्न का, कुल हंड्रेड प्रश्न का जो है साठ प्रैक्टिस सेट जो है उसका प्लेलिस्ट बनाया गया है। उसका जो है यानी कि हम लोग साठ प्रैक्टिस सेट बना चुके हैं, आप जाकर प्लेलिस्ट से बना सकते हैं या डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दिए गए हैं। चलिए शुरू, चलिए शुरू करते हैं। आज का जो पहला प्रश्न है, आज का पहला प्रश्न है कि शून्य में स्वतंत्र रूप से गिरने वाली वस्तुओं का जो है क्या होता है, सामान्य क्या होता है। आप सभी के पास पाँच सेकंड का समय है, आप सभी आंसर टिक कर सकते हैं। ठीक, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। क्या होगा? शून्य, शून्य में स्वतंत्र रूप से गिरने वाली वस्तुओं का जो है समान त्वरण होता है। क्या होता है? तमा-, त्वरण जो है समान होता है। त्वरण का जो है एसआई यूनिट होता है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ठीक, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। और इसका बीमा जो होता है एल टी का पावर जो है माइनस टू। ये प्रश्न एग्जाम में काफ़ी बार पूछा जा चुका है, इसलिए आप लोग इसे ध्यान रखिएगा। ठीक, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न जो है किसी भी स्थिर या गतिशील वस्तु की दिशा में तब तक कोई परिवर्तन नहीं होता है, तब तक उस पर कोई परिवर्तन नहीं होता है जब तक उस पर कोई बाह्य बल सक्रिय नहीं हो। ठीक, तो इसका जो सही आंसर क्या होगा, तो इसका सही आंसर आप लोग चूज कर सकते हैं। समय है आपके पास पाँच सेकंड। ठीक, पाँच सेकंड में आप इसका सही आंसर टिक कर सकते हैं। और दोस्तों अपना जो है कमेंट बॉक्स में स्कोर ज़रूर बताइएगा कि इनका जो है कमेंट कितना स्कोर आ रहा है। ठीक, आप पच्चीस प्रश्न में जो है कम से कम पंद्रह से बीस का स्कोर करने की कोशिश कीजिएगा। ठीक, पंद्रह से बीस के बीच में जो है आपको स्कोर आता है तो आपकी तैयारी काफ़ी अच्छी मानी जाएगी। चलिए ठीक है, तो आप लोग अपना आंसर टिक कर लिए होंगे। इसका सही आंसर जो हो जाएगा न्यूटन का जो है प्रथम गति नियम। न्यूटन का प्रथम गति नियम में यह बताया गया है कि कोई भी गतिशील वस्तु तब तक उसमें कोई परिवर्तन नहीं होता है जब तक कि उस पर कोई बाह्य बल सक्रिय नहीं हो। यह जो है किसका, न्यूटन का प्रथम नियम। ठीक, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। ठीक, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न जो है कि निम्न में से जो है प्रत्येक क्रिया के समान विपरीत प्रतिक्रिया होती है, यह न्यूटन का जो है कौन सा गति नियम से संबंधित है। ठीक, प्रत्येक क्रिया के समान जो है विपरीत प्रतिक्रिया होता है, तो एक न्यूटन का कौन से गति का नियम है। ठीक, तो दोस्तों आप लोग सही आंसर कर सकते हैं। आपके पास समय है पाँच सेकंड। ठीक, तो आप लोग सही आंसर टिक कर लिए होंगे। इसका सही आंसर जो होगा, जो दोस्त जो है ऑप्शन टिक किए हैं ऑप्शन नंबर थ्री, उनका बिल्कुल सही आंसर है। ऑप्शन थ्री जो है बिल्कुल उनका सही आंसर है क्या? तृतीय नियम, ठीक। न्यूटन के जो तृतीय नियम के अनुसार जो है क्या होता है, तो क्रिया के प्रति प्रतिक्रिया बल, ठीक। न्यूटन के तृतीय नियम यानी कि ऑप्शन नंबर थ्री आपका सही आंसर होगा। क्या होगा? तृतीय, ठीक। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न जो है कि क्रिया एवं प्रतिक्रिया, ठीक, क्रिया एवं प्रतिक्रिया क्या है, ठीक। क्रिया एवं प्रतिक्रिया क्या है? दो भिन्न विषयों पर कार्य करते हैं, समान परिमाण रखते हैं एवं विरुद्ध दिशाएँ रखते हैं और सभी सही हैं। तो इस प्रकार इसका आंसर देख लेते हैं। इसका आंसर क्या होगा? सही समय है आपके पास, टाइम है आपके पास पाँच सेकंड का, आप सही आंसर टिक कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं आप सभी लोग सही आंसर टिक कर लिए होंगे। तो इसका जो है सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर। क्या होगा? ऑप्शन नंबर फोर यानी कि सभी सही है। क्रिया एवं प्रतिक्रिया दो विभिन्न विषयों पर कार्य करते हैं और ये दोनों समान परिमाण रखते हैं और विरुद्ध दिशा में यानी विपरीत दिशा में काम करते हैं। ये सभी ऑप्शन जो है सही है। इस प्रकार इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर, ठीक। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न जो है गति के नियमों का जो है प्रतिपादन किसने किया था? तो आप लोग सही आंसर टिक कर सकते हैं। समय है पाँच सेकंड का, पाँच सेकंड में आप लोग सही आंसर टिक कर लीजिएगा, ठीक। उम्मीद करते हैं आप सभी लोग सही आंसर टिक कर लिए होंगे। तो इसका सही आंसर जो होगा फाइव का जो है आपका ऑप्शन नंबर क्या होगा? तो गति का नियम, इसका सही आंसर क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर बी, किसने किया था? न्यूटन, ठीक। न्यूटन के द्वारा जो है गति का नियम प्रतिपादित किया गया था। तो इसका सही आंसर होगा यहाँ ऑप्शन के अनुसार जो होगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक। गति का नियम यानी कि देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न जो है कि तापमान का जो है एसआई मात्रक क्या होता है? तापमान का एसआई मात्रक क्या होता है, ठीक। आप लोग सही आंसर टिक कर सकते हैं। समय है पाँच सेकंड, पाँच सेकंड में आप सभी लोग सही आंसर टिक कर लीजिएगा। तो छः का जो है सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी केल्विन। क्या होगा? केल्विन जो है आपका सही आंसर होगा। तापमान का एसआई मात्रक जो होता है केल्विन होता है, ठीक। तो इसका सही आंसर जो दोस्त ऑप्शन बी टिक किए हैं उनका बिल्कुल सही आंसर है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न जो है कि तो उम्मीद करते हैं आप लोग सही सही टिक करेंगे और आप लोगों के पास जो है समय है पाँच सेकंड का। तो उम्मीद करते हैं आप लोग सही आंसर टिक कर लिए होंगे। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर क्या होगा? तो क्या नहीं होता है? तो उसमें जो है दिशा नहीं होता है। अदिश राशि में जो है क्या होता है? परिमाण तो होता है लेकिन उसमें दिशा नहीं होता है, ठीक, याद रखिएगा। और सदिश में जो है परिमाण और दिशा दोनों होता है, ठीक। जैसे में है ऊर्जा जो है एक अदिश राशि है, क्या है? ऊर्जा एक अदिश राशि है, ठीक। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न जो है कि चलती हुई गाड़ी में, चलती हुई गाड़ी में बैठे आदमी में जो है कौन सी ऊर्जा होती है, ठीक। तो आप लोगों के पास समय है पाँच सेकंड का, आप लोग सही आंसर टिक कर सकते हैं, ठीक। उम्मीद करते हैं आप लोग सही आंसर टिक कर लिए होंगे। इसका बिल्कुल सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, गतिज एवं स्थितिज ऊर्जा दोनों पाई जाती है। चलती हुई गाड़ी में जो है बैठे हुए व्यक्ति में जो है क्या होता है, तो गति, गतिज एवं स्थितिज ऊर्जा दोनों पाई जाती है, ठीक। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न जो है कि चौराहे पर मुड़ते समय साइकिल सवार पर केंद्र की ओर कौन सा बल लगता है, ठीक। तो आप लोग सही आंसर टिक कर सकते हैं। आप लोग के पास समय है पाँच सेकंड का। तो इसका सही आंसर आप लोग टिक कर लिए होंगे। इसका सही आंसर जो होगा अभिकेंद्रीय बल। क्या होगा? अभिकेंद्रीय बल जो है साइकिल सवार केंद्र की ओर जो बल लगता है उसे अभिकेंद्रीय बल कहते हैं, और केंद्र के बाहर जो बल लगता है उसे अपकेंद्रीय बल, ठीक। तो इधर जो बोला गया है केंद्र की ओर, केंद्र की ओर बोला गया है तो क्या होगा? अभिकेंद्रीय बल, ऑप्शन ए होगा। अपकेंद्रीय बल जो है दही से जो है घी प्राप्त करने में जो है दूध को मथने में किस प्रकार का बल लगता है, तो उसमें जो है अपकेंद्रीय बल लगता है, ठीक। या जो है ये आपका जो है वॉशिंग मशीन जो है अपकेंद्रीय बल के सिद्धांत पर कार्य करता है, ठीक। अगला प्रश्न देखते हैं। काफ़ी आसान प्रश्न है, उम्मीद करते हैं आप लोग गलत नहीं कीजिएगा, ठीक। इसमें काफ़ी आसान प्रश्न है तो आप लोग इसे टिक कर सकते हैं, ठीक। आप सभी के पास समय है पाँच सेकंड का, ठीक। उम्मीद करते हैं आप सभी लोग सही आंसर टिक कीजिएगा। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी। क्या होगा? एक जूल बराबर कितना होता है? दस के पावर सात अर्ग। एक जूल बराबर दस के पावर सात अर्ग। एक जूल जो है यह जो है एसआई यूनिट है और ये जो है सीजीएस पद्धति में है, ठीक। इसी प्रकार जो है एक न्यूटन बराबर जो होता है दस के पावर फाइव डाइन, ठीक, दस के पावर फाइव डाइन होता है, ठीक, याद रखिएगा। ये जो है न्यूटन जो है एसआई पद्धति में ये मात्रक है बल का, और ये जो है सीजीएस पद्धति में है डाइन, सीजीएस पद्धति में उसका डाइन है, और इसका जो है एसआई यूनिट जो है जूल, कार्य का जूल होता है, और ये सीजीएस पद्धति में जो है ये अर्ग होगा, ठीक। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न जो है निम्न में से जो है किसके लिए केशिकत्व एकमात्र कारण नहीं है, तो किसका जो है एकमात्र कारण इसमें जो है केशिकत्व नहीं है। उम्मीद करते हैं आप लोग सही आंसर टिक कीजिएगा। समय है पाँच सेकेंड, ठीक, आप लोग सही आंसर जरूर टिक कीजिएगा। उम्मीद करते हैं आप सभी लोग सही आंसर टिक कर लिए होंगे। इसका बिल्कुल सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक। केशिकत्व के सिद्धांत पर कौन जो काम नहीं करता है, तो केशिकत्व के सिद्धांत पर ये स्याही का सूखना, ठीक, भूमिगत जल का ऊपर उठना, पौधे के जड़ों के पत्ती तक पानी पहुंचना, ये सभी जो है केशिकत्व का कारण है। लेकिन सूती कपड़े पर जो है पानी के बूंदों का फैलना जो है यह केशिकत्व का कारण नहीं है। ऑप्शन सी जो है इसमें बिल्कुल सही आंसर होगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न जो है कि यांत्रिक ऊर्जा को जो है विद्युत ऊर्जा में कौन परिवर्तित करता है, तो आप लोग इसका बिल्कुल सही आंसर टिक कीजिएगा, इसमें गलत नहीं करना है, ठीक। समय है पाँच सेकंड का, ठीक।
इसका बिल्कुल सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यांत्रिक ऊर्जा को जो है विद्युत ऊर्जा में कौन परिवर्तित करता है? तो विद्युत जनित्र के द्वारा जो है यांत्रिक ऊर्जा को जो है विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है। ऑप्शन डी जो है आपका बिल्कुल सही आंसर है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न जो है, ठीक, कि लाइट ईयर जो है किसकी मात्रक है? ठीक, लाइट ईयर किसकी मात्रक है? आप लोग सही आंसर टिक कर सकते हैं। समय है वही पाँच सेकेंड। पाँच सेकेंड में आप लोग इसका सही आंसर बता दीजिएगा, ठीक, टिक कर लीजिएगा। और आप लोग जो है अपना कमेंट बॉक्स में जो है स्कोर ज़रूर बताइएगा, ठीक। उम्मीद करते हैं आप लोग सही आंसर टिक कर लिए होंगे। तो इसका सही आंसर होगा एक लाइट लाइट ईयर जो है किसकी मात्रक है? तो लाइट ईयर जो है दूरी की मात्रक है, ठीक। किसका है? लाइट ईयर दूरी की मात्रक है। ऑप्शन सी जो है बिल्कुल सही आंसर होगा। लाइट ईयर जो है बहुत मित्र जो है समय का मापक मानेंगे, लेकिन ये समय का मात्रक नहीं होता है। प्रकाश द्वारा जो है एक वर्ष में तय की गई दूरी को जो है लाइट ईयर कहा जाता है, ठीक। एक प्रकाश वर्ष में जो है nine point four six into ten to the power fifteen यानी टेन टू the power पंद्रह, दस के पावर पंद्रह मीटर प्रति सेकंड, ठीक। एक प्रकाश वर्ष में मीटर यानी कि एक वर्ष में इतना दूरी तय करता है nine point four six into two into ten to the power eighty ten to the power fifteen metre, ठीक। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न जो है कि यहाँ पे दिया गया है चर्म रोग के उपचार में प्रयोग किया जाने वाला रेडियो समस्थानिक कौन सा है? रेडियो आइसोटोप कौन सा है, ठीक। तो यहाँ पे कौन सा है? आप लोग इसका सही आंसर टिक कर सकते हैं। तो यहाँ पे चर्म रोग के उपचार में प्रयोग किया जाने वाला रेडियो आइसोटोप कौन सा है? आप सभी के पास समय है पाँच सेकंड का, आप सभी लोग आंसर टिक कर सकते हैं। इसका सही आंसर होगा option number C radio phosphorus. किसका प्रयोग किया जाता है? तो चर्म रोग के उपचार में जो है रेडियो फास्फोरस के आइसोटोप का प्रयोग किया जाता है, ठीक। आप लोग उम्मीद करते हैं आप लोग सही आंसर टिक किए होंगे। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न जो है कि बहुत अधिक ऊंचाई पर जो है मनुष्य की लाल रुधिर कणिकाओं की संख्या में जो है क्या परिवर्तन होता है? उम्मीद करते हैं आप सभी लोग सही आंसर टिक करेंगे, ठीक। समय है पाँच सेकंड का, आप स, आप लोग सभी लोग सही आंसर जरूर टिक कीजिएगा। सही आंसर होगा इसका सत्रह का जो है ऑप्शन नंबर बी। क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी, जो लाल रुधिर कणिकाओं की संख्या जो है अधिक ऊंचाई पर जाने में लाल रुधिर कणिकाओं की संख्या में वृद्धि होती है। क्या होती है? तो लाल रुधिर कणिकाओं की संख्या में वृद्धि हो जाती है, ठीक। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न जो है कि आधुनिक चर्म शोधन उद्योगों में जो है कौन सी भारी धातु पाई जाती है जो कि विषैली होती है, ठीक। तो आधुनिक चर्म शोधन में जो है कौन सी भारी धातु पाई जाती है जो विषैली होती है? तो आप लोग इसका सही आंसर टिक कर सकते हैं। आप सभी के पास समय है पाँच सेकेंड, पाँच सेकेंड में जरूर इसका सही आंसर टिक कीजिएगा।
तो 18 का जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, क्या पाया जाता है? तो क्रोमियम। ठीक, आधुनिक चर्म शोधन उद्योगों में जो है कौन सी भारी धातु पाई जाती है? तो इसका सही आंसर होगा क्रोमियम। ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर होगा, जो कि विषैली भी होती है। ठीक, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न जो है कि स्ट्रांशियम लवण के द्वारा जो है बुनसेन ज्वाला का रंग कौन सा रंग प्रदान करता है? तो स्ट्रांशियम जो है कौन सा रंग प्रदान करता है, यानी कि ऑप्शन डी में है कोई नहीं, याद रखिएगा। तो यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है नीलाभ हरा, सेब का हरा रंग, किरमिची लाल। ठीक, तो आप लोग सही आंसर टिक कर सकते हैं। ऑप्शन टाइम है पाँच सेकंड, पाँच सेकंड में सही आंसर चूज कर सकते हैं। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, क्या होगा? किरमिजी लाल। ठीक, किरमिजी लाल जो है स्ट्रांशियम लवण द्वारा जो बुलसन में जो रंग होता है स्ट्रांशियम के द्वारा जो है लाल रंग प्रदान किया जाता है, और बेरियम के द्वारा जो है हरा रंग, हरा रंग पूछे तो बेरियम के द्वारा जो है हरा रंग और स्ट्रांशियम के द्वारा जो है लाल रंग। ठीक, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न जो है कि कृत्रिम सैटेलाइट के अंदर जो है व्यक्ति भारहीन महसूस करता है क्योंकि पृथ्वी का आकर्षण बल क्या होता है? ठीक, तो आपका यहाँ पे सही आंसर टिक करना है। उम्मीद करते हैं आप सभी लोग आंसर टिक कर लिए होंगे। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक, क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, कृत्रिम सैटेलाइट के अंदर व्यक्ति भारहीन महसूस करता है क्योंकि पृथ्वी का आकर्षण बल जो है अभिकेंद्र बल के समान होता है। किसके समान होता है? तो अभिकेंद्रीय बल के समान होता है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न देखते हैं कि आधुनिक शक्तिशाली चुंबक जो है किससे बनाया जाता है? आधुनिक शक्तिशाली चुंबक जो है किससे बनाया जाता है? इसका आंसर जो है आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। ठीक, यदि दोस्तों यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लोग वीडियो को दोस्तों में शेयर कीजिएगा एवं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। जो दोस्त जो है चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे। अपना सेशन जो दोस्तों सुबह में मॉर्निंग में करंट अफेयर्स का एक सेशन चलता है उससे आप जरूर जुड़िएगा और बिहार एसआई मेंस के प्रैक्टिस सेट्स के सेशन से भी जुड़िएगा, वो आपके लिए काफ़ी लाभप्रद है। और अपना जो है दस हज़ार प्लस प्रश्न का जो है मास्टर वीडियो का एक सेशन चल रहा है उसमें ज़रूर पार्टिसिपेट कीजिएगा। उसका जो है प्लेलिस्ट बनाया गया है, वहाँ से जाकर आप वीडियो को देख सकते हैं। और इस वीडियो को जो है अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। जो दोस्त चैनल पर नए हैं कृपया चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए।